दोस्तों यह है हमारा यूनिक जीनियस प्रो मोडल और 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 जीबी मशीन है यह और जीबी कार्थ है कि इसमें हर कलर को हम सेट कर सकते हैं मल्टी ग्रेन निकाल सकते हैं यानि कि हर परकार के अनाज को चला सकते हैं और हर परकार कलर को इसमें सेट कर सकते हैं अभी जो मशीन ने आ रही है वार्जी भी ही आ रही है फाइप चूट का यह मसीन है चलिए इसका जी कैसे काम करता है देखते हैं इसकी स्क्रीन पर आगए हम और यहां पर जो टोप में लेफ्ट हैंड साइड में कंपनी अपना ब्रांड दिया हुआ है उसके बाद वैराइटी है कि हमने कौ देखिए लिखाओ आ रहा है परामिटर सेविंग इसका मतलब है कि जितना भी हमने बदलाव किया हो से हो गया है अगर हम से नहीं करेंगे तो लाइट जाएगी तब हमारा जो भी बदलाव किया था वह वैसे कर वैसे ही हो जाएगा यह आई बटन पर देख लीजिए इनफोर्मेशन है अलारम है रिमोट कंट्रोल है अलारम और रिमोट कंट्रोल जो है यह आपको इंजिनियर लेवल में ही सो करेगा तो रिमोट कंट्रोल क्या होता है रिमोट कंट्रोल होता है कि हम कहीं भी दूसरे टेक्स्टोप पे या अपने फोन पे अपना इसको मशीन को control कर सकते हैं बाद में इसके बारे में जानका रिदेंगे देखिए ये जो आपको stop बटन दिया हुआ है ये feed को on और off करने के लिए है और यहां पे और इसी से हमारा फीड जो है ओन भी होगा अगरें देखते हैं यह देखिए कनफरम फीड़ान तो हमें ओके पर जाना है और यह देखिए हमारा फीड स्टार्ट होच पार इसके बाद हम देखते हैं तो एक्यूरेसी है और एक्यूरेसी में क्या है हमारा सेंस्टिविटी यह देखिए यही हमारा सेंस्टिविटी है जिस पर एक्यूरेसी लिखावा है इसमें वन टू थ्री जो लिखावा है यह प्रैमरी सेकेंडरी और ट्रीटरी है और लेफ्ट हैंड साइड में एफम और आरम लिखावा है यानि की front management और rear management front का camera है उनके sensitivity को बदलने के लिए हम FM पे जाएंगे और rear के लिए हम RM पे जाएंगे तो यहां पे देखिए हमने लिखा हुआ है black, dark red और green red तो यह हम जो भी color निकालना है उस हिसाब से हम इसको कम या जादा कर लेंगे ठीक है दोस्तों इसके बाद हम जाएंगे secondary पे तो secondary पे कुछ नहीं लिखा थर्ड पे कुछ नहीं लिखा वाए क्योंकि हमने इन पे कुछ डाला नहीं है हम इसमें अपने हिसाब से लिख सकते हैं यह हम आपको आगे दिखाएंगे कि यह किस परकार से कारी करता है बगी हम यहां से सिधा गटा बढ़ा सकते हैं अब आगया देखिए capacity पे जाएंगे तो फाइब चूट का यह मशीन है तो जितने अभी अपना चूट है उस हिसाब से इनोंने दिया हुए हम किसी भी जो है चूट का speed को कम ज़्यादा कर सकते हैं देखिए पलस से ज़्यादा और माइनस से कम हो रहा है हम सिधा इसमें बढ़ भी सकते हैं तो यह हमारा हो गया है इसके बाद देखिए capacity हो गया accuracy हो गया अब cleaning देख लेते हैं cleaning में यह हमारा वाइपर का है तो 15 सेकंड यह लगेगा पास मिनट बाद लगेगा यानि हर पास मिनट में लगेगा इनको हम बदलन भी सकते हैं विप सिंगल विप सिंगल कर देंगे तो वाइप पर एक साइड़ लगेगा वहीं रुक जायेगा और यहां नीचे हमने कल जाते हैं और अब मोड देख लेते हैं मोड में हमारी बैराइटी दी हुई है तो अमने यहां पर गया हो भी चलाते हैं और दाल भी तो अलग लग फोल्डर बनाई हुए है मोड बनाई हुए है कुछ भी बोलो आप तो इस पर बैक चलते हैं आगे देखिए शेटिंग का आता है चैट लिखा हुए है इन शेटिंग इस पर आपको डेट बगर है दिखाई दे रही है कुछ नहीं दिखाई दे रहा लेकिन जब इंजिनिरिंग की खुलेंगे तो यह यह हमारे देखिए डेट वगरा दिया हुआ है और यहां पर जो मैन बना हुआ है इस पर हम जाते हैं और इंजिनिरिंग का कोलते हैं तो हमारे पास थोड़े और ओप्शन मिल जाएगे जो कि हम अभी देखेंगे पासवर्ड लगाया अभी देख लेते हैं कि हमारे पास ओ देख दो डिलेay टाइम में अगर आप इनको चेंज कर देंगे तो हमारा मशीन फिर हम सोट मारेगा और प्रोपर सही तरयके से नहीं चलेगा सही तरीके से हमारा इजेक्टर काम नहीं करेगा इनको बद्लाव नहीं करना है नीचे जो है हमारा वालप चेक करने के लिए सकते हैं कि हमारा मेशीन चल रहा है ये बंद में ही हमच चैक कर सकते हैं और देखिए दिखाते आपको धेकी आ गया गया फृर्फ फीड ओर करने के बाद ही हम कर सकते हैं आपको हरे एक में बोम графically यह दिखिए यह हमारी वैराराइटी में देख़िए अब न्यू का उप्षन आ गया डिलिट का गया रिनेम का गया कोपी का गया मोर का गया और मोर में जाते तो एकसपोर्ट इंपॉर्ट बैक अप ओर लोक अनलोक का भी आ गया यहनि कि हम अपने किसी फोल्ड को लोक कर सकते हैं कर सकते हैं, तो यहां पर यह option ज्यादा हो गये है, बैक चलते हैं, और देख लेते हैं क्या हमारे पास option ज्यादा मिले हैं, तो इजेक्टर का भी हो गया दा, अभी हम आई बेटन पर चलते हैं, आई बेटन पर देखिए, अलारम भी वो शो करने लगा है तो अलारम एर प्रेसर का लगाया हुआ है फीड ओफ का अलारम लगाया हुआ है दो अलारम चैट किये हुए है और नीचे जो है रिमोट कंट्रोल है रिमोट कंट्रोल होता है दोस्तों कि हम अपना जो मशीन को है अपने फॉन से भी हैंडल कर सकते हैं तो कि इसमें वाइपाई लगावा है रूट लगावा है इसके उपर भी हम वीडियो बनाएंगे आगे तो देखिया हम एकुरेशी में चलते हैं और इसमें देख लेते हम पहले हमारे पास यह अरो गया है एरो में देखिए हम इसका बद्लाव कर सकते हैं हमारे पास अगर बैलेंस खराब हो जाए तो यह देखिए लाइट बराबर जलनी चाहिए कम ज्यादा हो तो हमारा बैलेंस खराब हो जाता है इसके उपर एक अलग से वीडियो बने सकता है तो इसमें एक ओप्शन यह ज्यादा मिल गए आपको और इसमें हम अपना जो है से टूटी का नाम भी लिख सकते हैं जैसे लिखा हुआ है बलेक ग्रीन रेड लिखा हुआ है इस परकार से हम इसनके नाम डाल सकते हैं हमारे पास यह भी एक सुद्या मिल गई है और यहाँ प हे तो इसके बाद कि यह देखे इसमें पहले सेटिंग में ऐसा कुछ नहीं था लेकिन अभी इसमें एड़ वांस शेटिंग भी शो कर रहा है और भी शेटिंग शूपर रहा है पहले इसमें स्रफ डे टॉम और टाइम दिखारा था यह देखिए एड्वांस में लैंगवे कर रहा है अपडेट है और सिस्टम सेटिंग है सिंगनल सेटिंग है तो यह सेटिंग है इन सब में तो बैक चलते हैं आपको बोटम में जहां भी जाएंगे बैक का मिलेगा और लेफ्ट करने के लिए मिलेगा चलिए अब फिर से हम बाहर आगे हैं लेकिन आपको एक चीज दिखाना बुर गए थे तो चलिए वह भी दिखा देते हैं एक्यूरेशी एक्यूरेशी में क्या है कि देखे हमने नाम डाला हुआ रैड ब्लैक ग्रीन यह हम कैसे सेट करते हैं इस देखे सेकेंडरी पर वन तू-3 लिखा हुआ है यहां पर कोई कलर नहीं लिखा हुआ तो अब यहां पर हम कैसे लिखेंगे वहीं देखिए देखें फरस्ट पर ल लेकिन सेकेंड रिफली नहीं लिखा हुआ है अब लिख के आपको दिखाते हैं एरो पे गई हम इसके सामने यह बगई और जहां वन लिखा हुआ है इसको डिलीट करते हैं और अब इस पर लिखते हैं रेड रेड लिखा ओके किया हूँ गया तो हमारा एक नमबर सेंस्टिविटी अब हमने लिख दिया रेड ये रेड को निकालेगा ये पिछे से सेटिंग की जाती है ये नहीं कि आपने रेड लिख दिया या ब्लैक लिख दिया तो ब्लैक होगा लेकिन अगर ये ब्लैक निकाल रहा है तो हम इस पर लिख देते हैं ब्लैक इससे असान हो जाता है काम करने में यह देखे ब्लैक लिखा है यह ब्लैक सेट हो गया है इसके बाद थट पर जाते हैं एरो पर जाते हैं और यहां पर देख देते हैं तो आसान है और दोस्तों इसके बाद वीडियो आपको जो है बहुत जल्द हमारा आएगा इन्फोर्मेशन से संब्दित कि हमारे जो पार्ट उत्ते हैं उनसे संब्दित आएगा और आपका फोन से आप मशीन को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं उसके उपर एक वीडियो आएगा तो देखते रहे हैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद थैंक्यू सो मच